हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है, उसको आपको एंड तक देखना है। अगर स्किप कर देंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर देंगे। तो इस वीडियो को एंड तक देखना है और काफ़ी इन्फॉर्मेशन यहाँ से लेके जानी है। तो दोस्तों, मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूँ। वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। और ध्यान रखिएगा, वीडियो पसंद आती है तो कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी। ओके दोस्तों, तो आज की जो एप्लीकेशन है दोस्तों, उसके लिए आपको क्या करना होगा, प्ले स्टोर पे जाना होगा। प्ले स्टोर पे जाने के बाद don't touch my phone ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी होगी। ये एप्लीकेशन क्यों इंपॉर्टेंट है मैं बताता हूँ क्यों। दोस्तों, सबसे पहले आपको ये एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेनी है अपने फ़ोन में। ओके दोस्तों, जैसे ही आप इंस्टॉल कर लेंगे आपको ये ओपन कर लेनी है। अब ओपन करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ इसका काम क्या है। दोस्तों, जैसे क्या होता है, आप अपना फ़ोन कहीं स्टेबल जगह पर रख के चले गए हैं और आप चाहते हैं कि कोई भी बच्चा या कोई भी बड़ा या फिर आपकी गर्लफ्रेंड, आपका बॉयफ्रेंड, आपके फादर मदर आपके फ़ोन को टच ना करे, और अगर जैसे ही वो टच करें इसमें अलार्म बजना स्टार्ट हो जाए, तो ये फ़ोन ये इस तरीके से एक तरीके से सेंसर बेस पे काम करेगी। जो कोई भी आपका फ़ोन टच करेगा, अपनी जगह से उठाएगा, तो ये फ़ोन सायरन बजाना स्टार्ट कर देगा। जैसे पुलिस सायरन होता है, एम्बुलेंस सायरन होता है, वैसे ये भी सायरन बजाना स्टार्ट कर देगा। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। आप जैसे ही इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, यहाँ पे आपको एक बटन देखने को मिल जाएगा। आपको क्या करना है, इसे बस एक्टिवेट कर देना है। अब देखिए, मेरा फ़ोन स्टेबल रखा हुआ है एक प्लेस पर। जैसे ही मैं इसे थोड़ा सा हिलाऊंगा, इसका सेंसर काम करेगा और ये सायरन बजाना स्टार्ट कर देगा। ओके दोस्तों, चलिए मैं थोड़ा सा हिला के दिखाता हूँ। देखा दोस्तों, जैसे ही मैंने थोड़ा सा इसे मूव किया अपनी जगह से, इसने सायरन बजाना स्टार्ट कर दिया। तो ये एप्लीकेशन आपके बहुत काम आ सकती है इन केस अगर आपका फ़ोन आप चाहते हैं सुरक्षित रहे। ओके दोस्तों, अब दोस्तों बात करते हैं इसकी कुछ अदर सेटिंग की। सेटिंग का ऑप्शन है यहाँ पे, सेटिंग के ऑप्शन पे जाके आप यहाँ पे देख सकते हैं पिन का ऑप्शन दे रखा है। यहाँ पे आप पिन अपनी सेट कर सकते हैं अपने अनुसार। ओके दोस्तों, पिन जैसे ही लगाएंगे तभी ये दिक्कत, मतलब पिन आपको पता होगी, और जैसे ही कोई, चलिए मैं आपको पिन सेट करके दिखा देता हूँ एक बार। जैसे कि मैंने एक पिन सेट किए two six two five six three. Okay दोस्तों, ओके कर देते हैं। अब ये पिन सेट हो चुके हैं यहाँ पे। ओके दोस्तों, पिन सेट, अब कोई भी अगर दिक्कत करेगा और अलार्म डीएक्टिवेट करना होगा तो टू ये पिन के बेसिस पे ही काम करेगा। जैसे कि डीएक्टिवेट, मैंने ये एक्टिवेट कर दिया।
तो कोई भी डीएक्टिवेट तभी कर पाएगा जब पिन उसे पता होगी। तो सिर्फ आपको यहाँ पे पिन एक्टिवेट करनी है। ओके दोस्तों, टोन वन में जाके आप चेक कर सकते हैं और साथ ही साथ आप यहाँ पे आके इसकी टोन भी चेक कर सकते हैं। टोन पे जाके आप, आपको यहाँ पे आठ तरीके की टोन मिल जाती हैं, तो टोन आप चेक कर सकते हैं जैसा आपको अपने अनुसार उचित लगती है, आप अपने अकॉर्डिंगली इसे सेट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इनकेस अगर मेरी वीडियो से भी आपको समझ में नहीं आए तो हाउ टू यूज़ में जाके आप चेक कर सकते हैं कि किस तरीके से इसे आप यूज़ कर, करना चाहते हो, किस तरीके से ये एप्लीकेशन आपके अकॉर्डिंग सूटेबल है या नहीं, तो आप चेक कर सकते हैं कि कैसे इसे यूज़ करना है। ओके दोस्तों, मेन्यू में जाके आप और भी इसके बारे में डिटेल में जान सकते हैं। इनकी कुछ और ऐप हैं तो डिजिटल सिग्नेचर में जाके वो भी आप चेक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो एप्लीकेशन काफ़ी अच्छी है, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक आपको प्रोवाइड। चलिए आप एक काम कीजिए दोस्तों, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा, कोई आपको दिक्कत नहीं होगी। सिर्फ वहाँ पे आपको don't touch my phone के नाम से सर्च करना है। ओके दोस्तों, आपको मिल जाएगी। ओके दोस्तों, तो बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी amazing टिप्स, ट्रिक्स और ऐप्स के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।